गुड इवनिंग बच्चों, आज हम लोग कुछ स्पेशल टाइप के जो सर्किट्स पढ़ रहे थे उसी सीरीज में हम लोग इंडक्टेंस केवल अगर लगा है तो सर्किट में तो फिर उसका क्या इफेक्ट आएगा, करंट और वोल्टेज में क्या वेरिएशन होंगे। तो सर्किट कंटेनिंग Inductance Only मतलब अगर किसी सर्किट, कोई सर्किट हमारे पास है जिसमें ऑल्टरनेटिंग करंट्स हम लोगों ने लगा रखी है और उसको अगर किसी इंडक्टर से ऐड कर रखा है यानी ज्वाइन कर रखा है, इंडक्टर को हम लोग एल से रिप्रेजेंट करते हैं और ऑल्टरनेटिंग वोल्टेज को हम लोग, तो इसमें जो है ऑल्टरनेटिंग वोल्टेज हम अप्लाई करते हैं और ऑल्टरनेटिंग वोल्टेज क्या होता है, V naught sine omega T, V is equal to V naught sine omega T. अब होता क्या है देखिए, जब वोल्टेज हमारा वेरी करता है, सोर्स जो है यानी सोर्स हमारा क्या है, ऑल्टरनेटिंग वोल्टेज, तो जब सोर्स हमारा बढ़ेगा घटेगा, वोल्टेज बढ़ेगा घटेगा, तो करंट भी घटेगी बढ़ेगी, यानी इसमें करंट बढ़ेगी घटेगी, फिर अपोजिट डायरेक्शन में जाएगी, यानी इतना सब कुछ होगा इसमें। जैसे ही ये सब होता है तो फैराडे के हिसाब से इसके अंदर जो मैं पहले वीडियो, पहले इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के चैप्टर में आप पढ़ चुके हैं कि जब कभी फैराडे ने बताया था कि जब किसी कॉइल में अगर आप फ्लक्स चेंज करते हैं तो इसके अंदर एक इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट हो जाता है, एक ईएमएफ इंड्यूस्ड हो जाता है जो हमारे चेंज का अपोज करता है। कहने का मतलब अगर ये वोल्टेज चेंज हो रहा है तो इसके अंदर भी एक ईएमएफ क्रिएट होगा जिसको इंड्यूस्ड ईएमएफ कहेंगे, और वो इंड्यूस्ड ईएमएफ हमारे मेन वोल्टेज का अपोज करेगा, यानी इसको हम बैक ईएमएफ भी कह सकते हैं। जो ये क्रिएट होता है that is called back EMF. Back EMF ये इसलिए क्योंकि जब ये, ये हमारा बदलेगा वोल्टेज तो यहाँ भी एक वोल्टेज इंड्यूस्ड हो जाएगा जो इसका अपोज करेगा, इसके चेंज होने का अपोज करेगा, तो that is called back EMF. तो अब कहने का मतलब ये है कि जो सोर्स हमने लगा रखा है उसका वोल्टेज और जो इसके बीच में इंडक्टर जो लगा है इसके बीच में जो वोल्टेज बैक ईएमएफ क्रिएट हो रहा है वो बैक ईएमएफ इसके बराबर होगा, क्योंकि पैरेलल में लगा हुआ है। तो हम ये कह सकते हैं कि V naught sine omega T will be equal to back EMF. और बैक ईएमएफ क्या होता है हम पढ़ा चुके हैं, L D I by D T. ये बैक ईएमएफ लास्ट टाइम आपने पढ़ा है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन में, अगर नहीं आपको मालूम तो वहां जा करके आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं। तो ये हुआ L D I by D T. लेकिन हमको निकालना क्या है, वोल्टेज तो हमको मालूम है, हमको निकालना है कि करंट का बिहेवियर क्या होगा। तो करंट का बिहेवियर पता करने के लिए सिर्फ हमको डी आई की वैल्यू लेनी पड़ेगी। तो अब डी आई की वैल्यू कैसे लेंगे, देखिए डी आई बाकी सब चीज़ें उधर चली जाएंगी, we not upon L और साइन ओमेगा टी और डी टी, ये वैल्यू यहाँ आ जाएगी, sine omega t d t. अब डी आई को अगर हमें वैल्यू लेना है तो क्या करना पड़ेगा, इंटीग्रेट करना पड़ेगा। इंटीग्रेशन, चूंकि पूरी फुल साइकिल के लिए हमें इंटीग्रेशन चाहिए, ये तो एट एनी इंस्टेंट है, ये भी समझते चलिए मैथमेटिक्स, ये एट एनी इंस्टेंट है वैल्यू, लेकिन अगर हमें पूरा साइकिल का वैल्यू पता करना है तो उसको इंटीग्रेट कर देते हैं। V naught upon L constant है तो ये इंटीग्रेट हो जाएगा sine omega t d t. अब यहां पर sine omega t d t की जो इंटीग्रेशन है वो हमारी हो जाएगी कॉस ओमेगा टी माइनस में, और उसी ओमेगा टी का चूंकि ओमेगा तो कांस्टेंट वैल्यू है, क्योंकि डे, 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 जो इंटीग्रेशन हो रहा है वो टी के टर्म में हो रहा है, इसलिए ओमेगा का दोबारा से इंटीग्रेशन होगा और उसको इस तरह से लिखा जाएगा। ये हमारा यहाँ लिमिट लग जाएगी जीरो से टी तक। तो कहने का मतलब ये है कि डी आई की जो वैल्यू है वो आई हम लिख सकते हैं यहाँ पर, I is equal to V naught upon L, और इसको ये लिखा जा सकता है। अब यहाँ ओमेगा की वैल्यू को हम ओमेगा एल के साथ लिख दें और माइनस कॉस ओमेगा टी हम लिखे रहने देंगे, स्टेप बाय स्टेप चलेंगे आई। अब आगे बढ़ते हैं, देखिए यहाँ जो माइनस में कॉस ओमेगा टी है, माइनस में कॉस ओमेगा टी थोड़ा सा मैथमेटिक में आपको जाना पड़ेगा। साइन, देखिए फार्मूला होता है साइन 90 माइनस थीटा, अगर आपने पढ़ा हो तो ये हो जाएगा कॉस थीटा। लेकिन अगर इसमें माइनस कॉमन ले लें इस वाले ऊपर वाले में, तो ये क्या लिखा जा सकता है इसको, साइन माइनस थीटा माइनस 90। समझिए इस बात को, साइन 90 माइनस थीटा को हम लिख सकते हैं, माइनस कॉमन ले लें तो माइनस थीटा माइनस 90। और एक बात ध्यान रखें कि जो ये वैल्यू है, ये वैल्यू थीटा माइनस 90 को एज ए पूरा थीटा मान के अगर चलते हैं तो ये होता है माइनस कॉस थीटा माइनस 90, क्योंकि इस पूरे को एक, एक एंगल मान लें और उसके बाहर अगर माइन, देखो इसको ऐसे समझ सकते हैं कि साइन माइनस थीटा अगर कहीं है तो उसको माइनस साइन थीटा लिख सकते हैं। तो यहां साइन माइनस और कोई एंगल अगर है तो उसको हम लिख सकते हैं माइनस कॉस और वो एंगल लिख सकते हैं। तो कुल मिला के कहने का ये मतलब ये है कि ये जो चीज आई हमारी वो ये लिखी हुई है पहले से, ये जो चीज आई हमारी ये पहले से लिखी हुई है। तो थीटा की जगह यहां क्या लिखा है, ओमेगा टी, तो थीटा को एज ए ओमेगा टी मानेंगे। तो अब ये हम यानी रिवर्स कर रहे हैं, हम ये इस, इस मोड पे आ रहे हैं, तो जब इस मोड पे आएँगे, या यूँ कहें कि इस मोड पे आ रहे हैं, ओमेगा टी माइनस थीटा माइनस नाइन्टी, इसको लिख सकते हैं V naught upon omega L, और इस पूरी चीज को लिख सकते हैं sine omega t minus ninety को पाई बाई टू लिख सकते हैं। तो इसको ऐसे लिख दिया। इसको ये समझ में आया होगा, इसको फिर से एक बार देख लीजिए। चलिए अच्छा, इतना लंबा ना समझिए, आप इसी को देखिए, इसी रिजल्ट को देखिए एक बार फिर से। ये जो लिखा है वो क्या लिखा है, पहले आप देखें, omega t minus pi by two, ठीक है। इसमें से माइनस कॉमन ले लीजिए, दूसरे तरीके से समझिए, इसको छोड़ दीजिए। Sine omega t minus pi by two minus common ले लीजिए तो क्या बन जाएगा, ये ये प्लस में हो जाएगा और ये माइनस में हो जाएगा। यानी हमारे पास क्या लिखा है, sine minus pi by two minus omega t. अगर इतनी टर्म को हम कोई एक एंगल मान के चलें तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी हमारे पास, sine minus theta, sine minus theta, और साइन माइनस थीटा जो है जो होगी वो माइनस साइन थीटा हो जाएगी। अच्छा, अब यहाँ से नहीं, एक चीज, ये जो चीज है हमारी, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, ये जो चीज पूरी है इसको लिख सकते हैं minus sine pi by two minus omega t. ये लिखा जा सकता है क्योंकि ये रूल है कि साइन माइनस और कोई एंगल है तो उसको माइनस बाहर ले आते हैं, माइनस बाहर आ जाएगा, sine pi by two minus one. अब इस वैल्यू को ट्रिग्नोमेट्रिक में हम लिख सकते हैं कॉस ओमेगा टी। ट्रिग्नोमेट्रिक में टेंथ में आपने पढ़ा होगा, इसको लिख सकते हैं कॉस ओमेगा टी। तो यानी ये जो चीज है हमारी, ये जो चीज है इसको हम ये लिख सकते हैं, ये बताने का मतलब है, यानी इस वैल्यू को हम ये लिख सकते हैं, तो इसीलिए मैंने इस वैल्यू को ये लिख दिया। तो अब ध्यान से देखें, देखिए अब याद कर लें तो ठीक डायरेक्ट लिख सकते हैं, लेकिन अगर समझना हो तो ये समझने के लिए हमने इतना बताया। अब ये जो ओमेगा एल है, देखिए ओमेगा एल क्या चीज है भाई, वोल्टेज के नीचे जो चीज है और अगर वो करंट बना रही है, वोल्टेज के नीचे कोई चीज है और वो मिलकर के करंट, क्योंकि ये तो देखिए ये तो है टाइम का फंक्शन, एंगल है, तो ये तो एक मल्टीपल इसके साथ मल्टीप्लाई में है, ये इस, इसका कोई मतलब नहीं है यहाँ पर। In fact V naught upon जो लिखा हुआ है वो क्या ऐसा लिखा होगा कि हमको करंट मिल रहा है, तो इसका मतलब we not के नीचे रेजिस्टेंस लिखा होगा जो हमको करंट दे रहा है, क्योंकि हमें मालूम है ओम के नियम के हिसाब से आर, यानी ये एक प्रकार का रेजिस्टेंस है और इसी रेजिस्टेंस को हम लोग इंडक्टिव रिएक्टेंट कहते हैं, एक्स एल से लिखते हैं, ये हम लोग एक्स एल से लिखा लिखते हैं, इसलिए ये इसको हम लोग बोलते हैं इंडक्टिव reactant, that is called XL. तो ये हमारा एक फार्मूला बन गया। और V naught upon XL क्या हो गया, करंट हो गया। क्योंकि we not है इसलिए इसको हम आई नॉट भी लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये पीक वोल्टेज है और पीक वोल्टेज से हमको क्या देगा, पीक करंट। तो हमारे पास क्या वैल्यू आ गई, फाइनल हमारे पास ये वैल्यू आ गई। अब आप गौर करें, ये जो वैल्यू आई हमारी और हमारे पास क्या है, V naught sine omega T. इसका मतलब देखिए दोनों में हमारे पास क्या अंतर है, दोनों में डिफरेंस ये है कि ये जो वोल्टेज है करंट वोल्टेज से पाई बाई टू फेस पीछे है। ये जो इक्वेशन आई वो सीधी नहीं आई, इसी तरह नहीं आई। ये जो करंट आया है ये वोल्टेज से हमारे पाई बाई टू फेस पीछे है, यानी कि अगर वोल्टेज हमारा एडवांस है तो करंट उससे डिले है। तो कह सकते हैं कि जैसे मान लीजिए वोल्टेज का हमने जो है ये बना दिया, फेज डायग्राम भी बनाने को आ सकता है, ये बना दिया, ये हमने बना दिया, ये वोल्टेज को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो करंट को क्या रिप्रेजेंट करे, करेगा, क्योंकि करंट क्या है, पाई बाई टू पीछे है, तो करंट को हम थोड़ा सा पीछे दिखा देंगे, ऐसे कर देंगे, ऐसे कर देंगे, इस तरह से। तो देखिए ये वोल्टेज हमारा जीरो है तो करंट हमारी जीरो तो नहीं है लेकिन पीछे है, उसकी वैल्यू पीछे है। अब देखिए वोल्टेज हमारा मैक्सिमम है तो करंट हमारी जीरो है, तो पाई बाई टू से जो है ये लैग कर रही है, लीड, लीड वोल्टेज कर रहा है यहाँ पर और लैग कर रहा है हमारा करंट। तो अब देखिए यहाँ पर हमारा वोल्टेज, यहाँ पर इसको बनाना चाहिए था हमें, यहाँ वोल्टेज मैक्सिमम होगा तो करंट जीरो होगी। देखिए ये वोल्टेज हमारा सॉरी वोल्टेज जीरो है तो करंट मैक्सिमम है, ये करंट का है तो ये करंट देखिए मैक्सिमम है, और वोल्टेज हमारा, वोल्टेज का ग्राफ जीरो पे आ रहा है। ये चूंकि एक्सेस है, एक्स एक्सेस में आप देख सकते हैं यहाँ वोल्टेज हमारा जीरो है और करंट हमारी मैक्सिमम है। तो यानी कि साइन जो है omega t minus pi by pi by two का मतलब ये हुआ कि जो साइन में हमारा मैक्सिमम है जिस समय, उस समय सॉरी वोल्टेज में जिस समय मैक्सिमम है तो करंट हमारी मिनिमम है। तो यहाँ पर हम इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं और एक तरीके से ये भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। मान लीजिए ये हमने बनाया वोल्टेज का ग्राफ, वोल्टेज का ग्राफ आप ऐसे बना सकते हैं, ये वोल्टेज है हमारा we not, तो करंट को पाई बाई टू, क्योंकि पाई बाई टू ही फेस डिफरेंस है तो ये पाई बाई टू को रिप्रेजेंट कर रहा है 90 डिग्री, तो ये पाई बाई टू करंट हमारे पीछे है, ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो ये वोल्टेज को रिप्रेजेंट करेगा और ये करंट को रिप्रेजेंट करेगा। ये पीक वैल्यू है इसलिए we not लिख दिया, ये पीक वैल्यू है इसलिए आई नॉट लिख दिया।
तो ये जो पूरा है ये पाई बाई टू है, और इतना एंगल जो बन रहा है ये ओमेगा टी है, इसको हम ओमेगा टी लिखेंगे, ओमेगा टी है ये, और दोनों के बीच में जो डिफरेंस है फेज का वो पाई बाई टू है। तो उम्मीद है ये बात समझ में आई होगी, कोशिश मैंने की है कि आपको समझ में आ जाए पूरा, और अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट सेक्शन में बात कर सकते हैं। गुड बाय बच्चों।